अजिया प5000 पPod Вид अजियासा नहीं अजिया प्रश्ण नहीं वहाँ जियासा नहीं होती पह अग्यान की भती नहीं हो सकती निशन को छोकर पूछी प्ड़व्य आप तो प güld complete सरवक्य, त्रिकाल दर्शी है, चारों और ये जो अज्ञान का अंधकार भैल रहा है, उसमें ज्ञान का मूल अर्थ कहीं न कहीं खोता जा रहा है, मेरा आपसे बिनम्र निवेदन है प्रपो, किसी अन्य विशय पर चर्चारंब करने से पूर, हमारे और इस समस्त संसार के कल्यान और मार्ग दर्शन है तू, आप ज्ञान की मूल परिभाशा से एक बार हमें पुनह अप्कत कर भाएं, ज्ञान और अज्ञान की परिभाशा को स्पष्ट रूप से समझने के लिए, ज्ञान और अज्ञान की विशिष्टाओं का स्मरन करना आवश्चक है, जिसके कारण स्वार्थ, फिनाश, खुरूर्था, अशान्ति और भए में वृध्धी हो, वो अज्ञान है, किन तुजो व्यक्ति को उदार, निर्भीक, सेंशीद और विनाम्र मनाएं, वही ज्ञान है, अज्ञान की शक्तियां तुर व्योग करने ही तु प्रेरित करती हैं, किन तु जो अपनी शक्ति हो, और अपने सामर्थ्य के भति, अपने उत्तरताईद को को समझाएं, जो राकेवल अपने अपितु अपने से पहले, संसार के उत्तार ये तु प्रोच्साहित कर, वो ग्यान हैं, ज्यान का मूलो देशी परोपकार है, स्री जन्य में, दूसरों की भावनाओं को समझना, उनका आदर करना, यही ज्यान, क्योंकि ज्यान आमे नाकेवल अपने, अपितु दूसरों की दुख और सुख के प्रती भी समझनशील बनाता है, कि तो जो दूसरों की भावनाओं का नादर कर, उसे ज्यान की श्रेनी में कैसे रखा जा सकता है, अज्यान के कारण व्यक्ति सांसारिक्ता में बंगता जाता है, वो माया में उलचता जाता है, अज्यान परमसत्य से दूर ले जाने का बात्यम है, किन्तो ज्यान ज्यान व्यक्ति को परमसत्य की और ले जाता है, क्यान मुक्तित आयक मुख्ष का मारकह और इस मुक्तित आयक ज्यान का सरवत चरूप है आत्म ज्यान और यही ज्ञान की फून उता भी है ज्ञान और अब्ज्ञान का यह अंता संसार में विशी कशम किसी शिशो का करन्दान है विदर्व देश के राजा और मेरे बक्त सठ्यार्थ का पुत्ळ चालु देश के राजा ने सठ्यार्थ के हध्या कर दे सठ्यार्थ की पथमी ने अपने शिशो के साह अब मी दक्षा करने हैं तो वन में शारंगी हैं तो अब तो भूभी में त्यूको ग्राब तो हो चुकी है